काम मिलेगा, फिर भारत के धाई लाग गाउं है, वहाँ गेहूं पैदा होता है, गेहूं का आटा सब खाते हैं, गेहूं कोई नहीं खाता, तो गेहूं का आटा गाउं में बनेगा, शहर में बिकेगा, गेहूं 11 रुपई किलो है, आटा 26 रुपई किलो बिकेगा, तो से जो मशीन में आटा पिसता वो कुछ भी दम वाला नहीं इसी आटे में क्वालिटी है जो धीमे धीमे और पुराने जमाने में हमारे घरों में वो ही आटा खाया जाता था हम बीमार नहीं पड़े जल्दी अब चक्की का आटा है गड़वडी यहां पर है और ऐसे ही भारत क धाई पौने तीन लाग गाउं में आम पैदा होता है आम का चार आम का मुरबा आम का पापड आम की बड़ी सब कुछ बनके बाजार में बिकेगा एक लाग गाउं में आलू है आलू है तो आलू का चिप्स गाउं गाउं बनवा सकते हैं चिप्स चार सो असी रुपई किल प्राइमरी प्रोडक्स मत बेचो बस इतनी सी बात समझानी है किसान कपास मत बेचो कपास से सूथ बनाके, कपड़ा बनाके बेचो कपास बिख जाता 12 रुपए किलो और वही कपड़ा बिखता है 25 से 30 और 60-70 रुपए किलो तक और वैल्यू एडिशन के लिए किसानों को ट्रेनिंग देनी है बस और क्या करना और वो ट्रेनिंग देने का काम हमारे योग सिक्षक करेंगे अभी हमारे 2,40,000 योग सिक्षक हैं जो गाओं गाओं में योग और प्राणायाम सिखाते हैं थोड़े दिन में ये सारे योग सिक्षक वैल्यू एडिशन की ट्रेनिंग देने लगेंगे हम उनको ट्रेनिंग देने वाले हैं वो गाओं गाओं ट्रेनिंग देंगे और गाओं को खड़ा करेंगे और इस पूरे गाओं में सौसा उद्ध्योग के लिए पिर सारा खर्चा मिला दे तो 58 लाग करोड से जादा खर्च नहीं होता और सारे गाउं खड़े हो जाएंगे अब 58 लाग करोड खर्च करके गाउं खड़े हो गए तो गरीबी भुकमरी बेकारी खतम क्योंकि हमने 100 उद्योगों का हिसाफ निकाला 6 लाग 38 लाग 365 गाउं में 100 उद्योग अगर हो गए तो कम से कम 64 करोड लोगों को काम मिल जाएगा तो सारी बेकारी खतम बेकारी खतम तो गरीबी खतम फिर क्या करें 200 लाग करोड बच गया उसको बैंक में जमा करेंगे fix deposit में भारत माता के नाम से तो उसका हर साल का बयाज आएगा वो बीस लाग करोड है और साल का ब्याज अगर बीस लाग करोड आएगा तो टैक्स लेने की किसी को जरूरती नहीं है इस देश में तारे टैक्स खतम करें तो इंकम तो पचास लाग करोड एक जटके में बढ़ जाएगी देश की फिर हम सेंट्रल एक्साइज खतम करेंगे सेंट्रल एक्साइज खतम करेंगे तो उत्पादन बढ़ेगा देश का क्योंकि सेंट्रल एक्साइज टैक्स की चोरी करने के लिए उत्पादन छुपाते हैं लोग हम टैक्स ही नहीं लगाएंगे उत्पादन कोई क्यों आरे टैक्स खतम करेंगे तो बेईमानी अपने आप चली जाएगी इस देश से और इमांदारी अपने आप आजाएगी उसके और सबसे बड़ा काम जो होगा वो ये कि ये टैक्स सिस्टम खतम होते ही व्यापारी और उग्योग पतियों में थोड़ी ताकट आएगी थोड़ करने का वो शुरूआत करेंगे अभी डर के मारे चुप बैठेंगे तो टैक्स सिस्टम खतम करेंगे उत्पादन बढ़ेगा आमंदनी बढ़ेगी पैसे बजार में ज़्यादा गूमेंगे हमें फिर विदेशों से कर्ज मांगने की जरूरत नहीं हम देश का विकास देश के पैसे से ही करेंगे तो ये योजना है अपनी और टैक्स खतम हुए तो महंगाई सबसे पहले खतम हर चीज सस्ती होगी मैं आपको कुछ कैलकुलेशन्स बताता हूँ सारे टैक्स अगर हम खतम कर दें तो एक लीटर पैट्रोल मिलेगा बारा रुपए का जो अभी मिलता है चववन रुपए का सारे टैक्स खतम कर दें तो एक लीटर डीजल मिलेगा सात रुपए असी पैसे का जो अभी मिलता है 38 रुपई का सारे टैक्स खतम कर दें तो रसोई गैस का सिलिंडर मिलेगा 40 रुपई का जो अभी है 400 रुपई का सारे टैक्स खतम हो जाएं तो हिंदुस्तान में सीमेंट का एक पैकेट मिलेगा 72 रुपई का जो अभी है 300 रुपई का सारे टैक्स खतम हो जाएं एक किलो लोहा मिलेगा 12 रुपई का जो अभी है 50 रुपई का सारे टैक्स खतम हो जाएं और आपको घर बनाना पड़े तो अभी जो 20 लाख रुपई में आप घर बनाते हैं वो घर 6 लाख में ही बन जाएगा सारे टेक्स खतम हो और आपको अमेरिका जाना हो और वापस आना हो तो आने जाने का टिकेट सिर्फ साथ हजार रुपए में आ जाएगा अमेरिका का सारे टेक्स खतम हो जाए और आपके बेटे को इंजिनिरिंग पढ़ाना हो तो पांच साल की पढ़ाई पचास उदार में हो जाएगी जो अभी पांच लाख में भी नहीं होती सारे टैक्स खतम करें किसी को MBBS और MD कराना हो तो 2 लाक में हो जाएगा जो अभी 20 लाक में भी नहीं होता हर चीज सस्ती और जब हर चीज सस्ती तो नमक 15 पैसे किलो में मिलेगा जो अभी 7 रुपए किलो का है एक लीटर पानी की बोतल जो अभी 15 रुपए में आप खरीदते हैं ये 1.5 रुपए में हो जाएगी एक साबुन जो आप खरीदते हैं न 15 रुपए का टैक्स खतम करते हैं ये सवा 3,5,5 के आसपास हो जाएगा एक किलो बोशिंग पाउडर जो आप 60-70 में खरीदते हैं टैक्स खतम होता ही 19 रुपए का हो जाएगा सब महगाई सस्ती माने खतम चीजें सस्ती और चीजें सस्ती तो गरीब से गरीब आदमी को जिंदगी चलाने का आसान रास्ता खुल जाएगा और सीधी सी बात है टैक्स जितने कम होंगे आमंदनी उतनी ही बढ़ जाएगी देश की सीधी सी बात है तो आमंदनी बढ़ाने का ये तरीका है देश का सही रास्ता ये ही है अंग्रेजों ने टेक्स लगाया था हमें दबाने के लिए हम इस टेक्स को हटा देंगे तो हम खुल कर आगे आएंगे और एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि ये 258 लाग करोड जो विदेशों से लाना है इसको रुपए में नहीं लाएंगे डॉलर्स में भी नहीं लाएंगे सोने में लाएंगे क्योंकि एक दमाने में भारत सोने का महसागर था फिर सोने का ही महसागर बनाना है तो ये पैसा सोने में लाएंगे परिणाम जानते हैं क्या होगा अगर हम रुपए में लाएं तो रुपए में डिवैल्यूएशन हो जाएगा जरूर्स से ज़्यादा रुपए आगए मार्केट में और वस्तुएं उतनी नहीं है तो रुपए की पर्चिसिंग कैपसिटी गिरेगी डिवैल्यू हो जाएगा तो अभी पचास रुपए डॉलर है फिर सो रुपए हो सकता है ये खत्रा नहीं उठाना है और डॉलर में भी नहीं लाना ये पैसा क्योंकि डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो फिर डॉलर के मूल में ब्रद्दी हो जाएगी सारी दुनिया में डॉलर की मांग नहीं बढ़ानी हमको हम तो ये पैसा लाएंगे सोने में और लाके रिजर्ब बेंक में रख देंगे और हमारे सोना रिजर्ब बेंक के पास है उतने ही नोट छाप सकते हम जरूरत पड़ेगी नोट छापेंगे खर्च करेंगे फिर छापेंगे फिर खर्च करेंगे फिर छापेंगे ऐसे करके इस पैसे का उप्योग करेंगे इसका ultimate result जानते हैं क्या होगा जैसे ही हम ये पैसा डॉलर में नहीं लाएंगे डॉलर की कीमत गिरेगी और एक जटका ऐसा आएगा कि एक रुप्या एक डॉलर हो सकता है और जिस दिन एक रुप्या डॉलर हो गया तो हमारा जो निर्यात है इसकी आमंदनी पचास गुनी बढ़ जाएगी एक ही जटके में और हमारी जो आयात के खर्चे हैं वो पचास गुने कम हो जाएंगे एक जटके में तो आयात का खर्चा कम निर्यात की आमंदनी जादा तो सर्पलस होगा हमारे पास और वो सर्प्लस इतना होगा कि ना चीन हमें पचार सकता है ना अमेरिका हम दुनिया में सबसे आगे निकलेंगे और सारी दुनिया में ये आधर्श प्रस्तुत करें और एक रुपया जो डॉलर हो गया तो एक भी हिंदुस्तानी अमेरिका में नहीं टिकेगा ये भारतवासी अमेरिका में तब तक हैं जब तक डॉलर पचास रुपय का है डॉलर एक रुपय हुआ ये सब वापस अपने वतन को लोटेंगे और उनकी अकल देश के काम में लगेगी अभी वो अमेरिका को अपनी अकल बेचकर अमेरिका को आगे बढ़ा रहे हैं फिर उनकी अकल भारत को आगे बढ़ाने में लगेगी और एक दो भारतवासी नहीं हैं, दो करोण हैं, जो बाहर हैं, कुछ एनराईज हैं, कुछ पी आईयोज हैं, परसन ओफ इंडियन ओरिजिन और नॉन रेजिडेंट इंडियन, इन दो करोणों को लाना है, क्योंकि इनकी अकल बड़ी जबरजस्त है, इन मेंसे कुछ भारतव आईयों को मैंने गल्फ देशों में देखा, जो 1970 में गए, और उनकी अकल लगा के नकलिस्तान बना दिया पूरे गल्फ को, 1970 के पहले भूखे मरते थे ये गल्फ वाले, ये भारत के इंजिनियर गए, तेल निकाल दिया वहां से, और तेल की सारी दुनिया के बादशा हो तो उनी इंजिनियरों को वापस लाएंगे, ऐसे ही अमेरिका से लेके आएंगे सबको, यूरोप से लेके आएंगे, अपना बतन, अपनी मिट्टी, अपना पानी, अपनी हवा, अपनी खुश्वू, सबको पसंद आती है, लेकिन माहौल हो वापस आने का, हम बुलाएंग तो ऐसा भारत बनाना है, जिसमें सब भारतवासी लगे, गरीबी से मुक्त, प्रश्चाचार से मुक्त, बेरोजगारी से मुक्त, हर तरह की समस्या का समाधान, हम भारतवासी ही मिलके करेंगे, कोई विदेशी हमारी समस्या का समाधान नहीं करेगा, हमें अपनी अकल लग तो हम में आत्म विश्वासाए संकल पैदा हो इसलिए मैं आपके पास आया और निवेदन करता हूँ कि आप इस लड़ाई में हमारे साथ लगे ये लड़ाई शुरू हुई है भारत स्वाभिमान के नाम से और इस लड़ाई की कमान एक सन्यासी के हाथ में है जिनका नाम है पूजनी स्वामी राम देव हमारे देश में जिन आंदोलनों के सन्यासी ओं को नेत्रत तो दिया है वो सब आंदोलन सफल हुए है मतलब भारत में सन्यासियों ने जब जब संकल्प किया है संकल्प पूरा हुआ है मैं दो धारन तो देता हूँ एक थे सन्यासि समर्थ गुरू रामदास महराश्च में उन्होंने संकल्प किया था कि औरंग जेब की सत्ता का नाश करना क्योंकि औरंग जेब बहुत अत्याचारी था हिंदूओं को मुसल्मान बनाता था मंदिरों को तोड़ता था हिंदूओं को जजिया कर देना पड़ता था समर्थ गुरू ने संकल्प लिया कि औरंग जेब को खतम होना ही चाहिए तो भगवान ने वो संकल पूरा करने के लिए च्छत्रपती शिवाजी महराज को पैदा कर दिया और आप जानते हैं च्छत्रपती शिवाजी महराज ने औरंग जेब की सत्था को इतना सीमित किया कि दिल्ली वापस जाके मर गया 1707 में औरंग जेब खतम हो गया सामराज जसक ऐसे ही एक सन्यासी हुए लातूर में लातूर यहां के नजबीक है महराश्टों स्वामी रामतीर्थ उन्होंने एक संकल्प लिया था हैदराबाद की रियासत को भारत में ही रहना होगा और हैदराबाद का निजाम बोलता था मैं तो पाकिस्तान जाओंगा स्वामी रामतीर्थ ने का तुझे जाना है तू जा पाकिस्तान रियासत तो यहीं रहेगी और स्वामी रामतीर्थ के संकल्प को पूरा करने के लिए भगवान ने सरदार बल्लब भाई पटेल को बेज़ दे अब परमपुजी ने स्वामी रामदेव जी ने संकल्प ले लिया है कि दो सो अठावन लाग करोड का जो भारत का धन विदेशों में है ये वापस लाना है और देश को गरीबी भुकमरी बेकारी से मुक्त कराना है अब उनके संकल्प को पूरा करने के लिए भागवान ने मेरे जैसे दो लाख चाली सदार योग सिक्षकों को बेज दिया और ग्यारे लाख और आने वाले आप भी उन में से एक हो सकते और इतनी बड़ी फौज खड़ी हो रही है धीरे धीरे कि ये काम होने ही वाला है तो आप भी लग जाएए इस काम को पूरा करने में काम तो होने वाला है आप लग जाएंगे थोड़ा जल्दी होगा नहीं लगेंगे तो भी होगा हाँ आप गलत फहमी में मत रहना मैं आपको विनमरता पूरवक कहरा हूँ आप लग गए तो जल्दी होगा नहीं लगेंगे तो भी होगा क्योंकि इस काम की कमान सन्यासी के हाथ में होने वाला तो है ये आप लग गए तो इस काम का यश आपको मिल जाएगा नहीं तो कोई और लेने वाला है इसका यश और आप अगर नहीं लगेंगे जिन्दगी भर अफसोस होगा आपको आपके बच्चे आपसे सवाल पूछेंगे कि भारत स्वाभिमान का इतना बड़ा अभ्यान चल रहा था तो आप क्या कर रहे थे उनके सामने आप शर्मिंदा ना हो इसलिए मैंने नौता दिया है कि आप भी आजाओ इसमें काम तो होने ही वाला है आप लग जाओगे थोड़ा जल्दी होगा आप आएंगे कैसे इस अभ्यान में सबसे पहली जो एंट्री होती है वो ममबर बन के होती है आप हमारे ममबर हो जाओ पहला प्रवेश आपका इसमें हो जाए ममबर होने के लिए एक फॉर्म बनाया हूआ है वो आप ले लो हमारे बारत स्वावमान के ये पतारिकारी आपको फॉर्म दे देंगे बाहर जाएंगे तो स्टॉल पे भी फॉर्म है वो आप भर दो फॉर्म जमा करते समय 51 रुपए दान दे देना इस अभियान के लिए वो भी आप से ही चाहिए गाओं में रहने वाले किसानों से 11 रुपए लेते हैं हम शहर में रहने वालों से 51 रुपए अगर जादा च्छमता है तो कितना भी आप दे सकते हो वो आपके उपर है तो आप जो दान देगो उसी से हमें लड़ाई लड़नी है हमने संकल पिया है कि किसी भी बेईमान आदम इसे करोड़ों रुपए नहीं लेंगे अगर किसी से हम 10 करोड़ ले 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 उससे अच्छा है कि हम एक करोड़ लोगों से 10 रुपए ले ले क्योंकि जो एक आदमी 10 करोड़ देगा वो अपनी धुन बजवाएगा और उसकी धुन पे हम नाचेंगे तो हम भी बरबाद हो जाएगे जो धन देता है वो अपनी धुन बजवाता है हमें ऐसे लोगों की धुन नहीं बजाने है दस करोड बीस करोड लेना ही नहीँ हमें तो दस करोड लोगों से ददस रुपय लेने इसलिए पूरे देश में हम لوگ निकले हुए हैं थोड़ा थोड़ा फंड एकटा करके कोश्ट बनाना और एक-एक व्यक्ति को अभ्यान में जोड़कर उसका मेंबर बनाना पांच करोड मेंबर हमें चाहिए इस लड़ाई को जीतने के लिए क्योंकि सारे भरष्ट नेताओं की कुल संख्या चार करोड है कॉंग्रेस बीजेपी जनतादल सी पी एम सी पी आई समाजवादी पार्टी बहुजन समाजपार्टी तेल गुदेशम सब मिलाकर चार करोड है हमें पांच करोड चाहिए उन से बड़ी रेखा हमें खीचनी है तो ये सारे नेता हमारे सामने सरेंडर करेंगे और इनका सरेंडर कराके इनके ही मुझे कबूल वाना है कि मैं इतना रुपिया देश के लिए करता हूँ नियोचावर मैंने लूटा अब ये मैं देश को दे रहा हूँ वो दिन इस देश में लाना है और नहीं करेंगे तो इन सब को बिजली के तारों से उल्टा लटकाना नीचे आग जलानी है और मिर्ची का पाउडर उसमें जोकना है फिर करेंगे ये या तो इमांदारी से कहेंगे मैंने लूटा है ये देश का पैसा है मेरे से गलती हुई तो देश उनको माफ करेगा नहीं करेंगे तो कानून अपना काम करेगा दुनिया के 56 देशों में कानून है रष्टा चार की सजा मरत्यू धंड हमारे यहां भी बनेगा वोई कानून तो ये लड़ाई लड़नी है इस लड़ाई में आपका सहीयोग चाहिए आप एक एक व्यक्ती भी हमारे साथ आएंगे तो हमारी ताकत बढ़ेगी और इसी ताकत से हम ये लड़ाई को चार साल में पूरा करना चाहते हैं तो आप हमारे मेंबर बने अभीयान में शामिल हों और व्यक्तीकत जीवन में थोड़े कुछ आप सुधार करें जैसे अभी हमें दर्द है कि नेता विदेशी बैंकों में पैसा जमा करते हैं और देश की अर्थ व्यवस्था बाधित होती है तो आप अपने जीवन में ऐसा कोई काम न करें जिससे देश का पैसा बाहर जाता हो माने विदेशी कमपनियों की वस्तुएं ना खरीद है कॉल्गेट, पामुली, प्रॉक्टर औंगेंबुल, रेकटेंड, कोल्मेन, पेपसी कोला, कोका कोला, हिंदुस्तान, लीवर इन सब कमपनियों के सामनों का बहिशकार करें आप बोलेंगे पता कैसे चलेगा, कौन सा सामन विदेशी कमपनियों का है उसके लिए एक पुस्तक बनाई है, जीवन दर्शन बाहर रखी है आप ले जाएए, उसमें पूरी लिस्ट है क्या सामन विदेशी, क्या स्वदेशी, हमेशा स्वदेशी खरीद है दूसरा निवेदन है, कि अपने जीवन में कुछ ऐसा करें जैसे सूती कपड़े जादा पहने, खादी के कपड़े जादा पहने ताकि किसानों को कपास का अच्छे से अच्छा भाव बिले अभी देश में एक प्रतिशत खादी बिकती है पंद्रे लाख लोगों को काम मिला है उससे अगर सौ प्रतिशत खादी बिके, पंद्रे करोड़ लोगों को काम मिल सकता है और आंधर प्रदेश में सबसे ज़्यादा संभावना है खादी के लिए क्योंकि सबसे अच्छा कपास अभी आंदर प्रदेश में ही होता है और सबसे ज़्यादा कपास भी आंदर प्रदेश में ही होता है तो इस आंदर प्रदेश के किसानों के प्रती अगर आपके दिल में थोड़ा भी प्रेम है तो इनका बनाया हुआ सूती कपड़ा, जो कपास से बनता है, खादी कपड़ा आप खरीदे, खादी मिलती है अंद्रप्रदेश में, हर जगे मिलती है, आप अपने जीवन में उसको लाएं, साल में दस मीटर भी खादी खरीदेंगे, तो करोडों लोगों को काम मिलेगा, अ से लेके आए है, आप चाहें तो दो दो पांच-पांच मीटर ले जाएए, वो खादी में हजारों लोग लगे हैं रोजगार के दिरश्टी से, आप खरीदेंगे, उनको पैसे मिलेंगे, उनको उतसाह बढ़ेगा, और हम चाहते हैं गाओं गाओं ये काम शुरू हो जाए ताकि हर व्यक्ति जो गाओं में रहता है, खाली समय में चर्खा चला ले, सूत बना ले, उसी से जीवन चल जाए उसका, तो आप सौदेशी वस्तूं का उप्योग करें, खादी जादा से जादा खरीदें, और बन सके, तो जीवन को जादा से जादा भारती है ताकि तरफ सौदेशी की तरफ लाएं, तो ये देश और महान बनेगा, एक तरफ व्यवस्ता में सुधार करना है, दूसरी तरफ अपने में भी सुधार करना, हमारी भी कुछ आदतें बहुत खराब हुई है, हर समय हमको इंपोर्टिट चीज़ चाहिए, क्यों चाहिए, जब सब आपका आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ, आपने बड़े धीरत से मुझे सुना, और भी दूसरे लोगों को, अगर आप ये बातें सुनाईंगे, तो मैं बहुत बहुत आपका आभारी रहूंगा, जो बातें मेरी आपको बहुत अच्छी लगी हों, उन आपको हिर्दे पूर वक्त परणाम करता हूँ, और किसी के कुछ सवाल हो, तो मैं यहां पर हूँ, व्यक्तिकत रूप से आप मुझे पूछ सकते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आपका, गवम आता के लिए अगर कुछ कर सकते हैं, बहुत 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 और वो कानून बदलने के लिए, हाँ, कानून बदलने के लिए संसद में ऐसे लोगों को पहुँचा दो, जिनको सत्ता की परवा ना हो, कुरसी की परवा ना हो, गाय की परवा हो, क्योंकि जगड़ा आता है सत्ता और कुरसी और गाय का, एक बार सत्ता आई ऐसे लोगों क के हातों में जो कानून बना सकते थे लेकिन उन्होंने कुरसी बचाने के लिए गाय को कटने दिया। तो ऐसे लोगों को पहुँचा दो संसद में कानून बदल जाएगा दो मिनट का काम है। केंदर स्तर पर कानून बन जाए गाय के कतल को रोकने का तो सारे कतल काने बंद करना असान है और सिर्फ गाय का ही कतल नहीं सभी जानवरों के कतल को रोकने का कानून केंदर स्तर पर बन सकता है क्योंकि हर जानवर हमारे लिए उप्योगी है कोई भी जानवर बेकार नहीं कोई भी जानवर ऐसा नहीं जिसकी हमें जरूरत नहीं जानवरों को शायद हमारी जरूरत इतनी नहीं है हमको जानवरों की बहुत जादा जरूरत है उनकी जिन्दगी रहे तो हमारी जिन्दगी चले इसलिए जानवरों को तो बचाना ही पड़ेगा और उसके लिए भी कानून बदलना ही पड़ेगा